तो वेलकम बैक टूदा चैनल गाईस आज बात करने वाले हैं आरवन फाइल की मोडिकेशन के बारे में एक्सेंस इसके अंदर हो सकता है यह वर्जन वन वली वाई के है लेटस मॉडल नहीं है तो उसके एसाब से जो जो इसके अंदर हो सकता है वह आज हम इसके अंदर करने जाती है कि जो भी कोई dust particle है इसके अंदर से वो हट जाएं completely और एक even throw लुक आए कोई भी dust particle जो है वो lamination के अंदर जाके ना फस्टक हो तो यह चीज यहाँ पर प्रॉपर ध्यान रखा जाता है और finishing एक number आपको यहाँ पर मिलेगी कोई भी finishing में दिक्कत नहीं होने वाली आपको तो काम स्टार्ट हो चुका है आगे प्रोसीजर देखते हैं लेमिनेशन जो है वो यहाँ पर रख दी गई है यह पीपीएफ का सकते हो पेंट प्रोडेक्शन फिलम यह लेमिनेशन भी कह सक होने भाद है तो कुछ ऐसे इसके उन्दर लेमिनेशन की पर स्टार्ट होता है प्रोपर टांग के उपर इसके उपर स्प्रे किया जाता है और वाद इसके उंदर टांक है उसके उपर अप्लिकेशन करी जाती यह पीपी आपको कह सकते हैं और काफी अच्छा एक नेया जीनस से भी किसी से भी चाबी बावी से कड़े से तो वो चीज आपके टैंक को बचा लेता है और टैंक पे ley Dusk लगने से जो मेजर ली स्क्रैच अवा दर उल बाइक पर इंदर बझ जाते हैं और आपको एक अची लुक में आपको चेक आउट करवाऊंगा इसका कि फाइनल लुक लिकल के क्या आएगा लास्ट में पता तक नहीं चलेगा कि कुछ ऐसा लगा भी था तो हीट गन और प्रॉपर स्लाइडर का यूज इसके अंदर होता है एक्स्ट्रा वाटर को लिकालने के लिए और एक इव लिकल के आगे मतलब जो पेंट के अंदर जो डलनेस थी ना वो डलनेस चुप चुकी है और एक काफी अच्छा इवन दो लोग इसके अंदर लिकल के आगया स्क्राच जो पहले से लगे हैं वो जाएंगे नी बट और और स्क्राच इस लगने से आप बचा सकते अपनी लिकल के आता है उसकी जो इवन ठो लुक है वो पर आचुकी है बस फाइनल कटिंग बची है तो कहीं से भी आपको लगे गाई नहीं कि इसके अंदर लेमिनेशन हुई है बस जो फाइनल जो कटिंग इसके बचेगी उसके बाद बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि इसके ज्चीज को चीज हूई है और जो पेंट की ज्ची जो औरीजिनल लॉस्ट थी वो खत्म जो हो गई थी नहीं सब्सक्राइब hope नहीं कि इसके एप तरव इसके दलेंगे LED इंडिकेटर और फ्रेंट में इसके अंदर LED ही दलेंगे बट दोनों का डिजाइंग लाइंग्वेज अलग लग होगा जो पीछे के होंगे वह नॉर्मल जैसे कंपनी की तरव से भार की तरव डेंगे और वो फ्रेंट में इंडिकेटर जालेंगे अगे क्या काम इसके अंडर होता है नहीं इंडिकेटर गएक कोई बींद होती है जो प्लग औन प्ले का जो औरिजनल कंपनी की वायर्स होंगी उनके साथ इसको टेपिंग करके लगा दिया जाएगा और एक इवन थ्रो एक अच्छा नया लुक बाइक के अंदर आपको मिल जाता है तो एक बाद लग जाने देते हैं फ्रंट और रेर के इंडिगेटर के बाद इसका फाइनल लुक चेक आउट करेंगे क्या लुक लिकल के इसके अंदर इंडिगेटर का आता है कि और क्या क्या स्के अदर होता है। जो इंडिकेटर प्लिस्मेंट है और इंदिकेटर के रीछ Long निदर उपे उसके अजह आूंदर लगते हैं। कुछ side में ऐसे indicators मिल जाते हैं यह इनका running mode है headlamps पहले से customized थे इसके अंदर तो हमने अभी फिलाल कुछ भी नहीं करवाया दोनों साइड इसके अंदर indicators हमें ऐसे मिल जाते हैं अगर मैं rare profile की बात करूं तो rare profile में भी जो इसका on mode है always on mode वो कुछ ऐसा रहेगा red-red में और जब जैसी हम indicators जलाते हैं इसके और जो mirrors लगे थे उसके अंदर भी आपको flashers में indicators मिल जाएंगे अगर मैं इसका front look check out करवाऊं तो यहां पर आपको कुछ LED based इसके अंदर indicators मिल जाएंगे mirror के अंदर और यह आप हर किसी R15 में लगवा सकते हैं दोनों साइड यह ऐसे सेम वर्क करते हैं अगर मैं इसका यहां का इंडिकेटर दे रहा हूं तो सेम आज़े इस वक करेंगे अगर मैं नीचे की बात करूं इंडिकेटर की तो कुछ ऐसा लुक लिकल के आता है इंडिकेटर का नीचे की तरफ से अगर मैं एक बार पूरा डिम करके आपको दिखाऊं तो कुछ ऐसा लुक लिकल के इसका इंडिकेटर का आएगा काफी classic लुक लिकल के आता है बाइक का इंडिकेटर चलने के बाद औ आपको शीशे में भी प्रॉपर बिलिंग होगा दोनों साइड ही होगा तो काफी एक प्रीमियम लुक आपको मिल जाएगा बाइक के अंदर जब अगर आप यह सारा काम करवाएंगे और टैंग की लेमिनेशन की अगर मैं बात करूं तो वह लेमिनेशन प्रॉपर हो चुकी ह है इसके अंदर क्लियर लेमिनेशन है को ही यह कुछ ही यहां में ठीडाब को बात करते की तो सब कुछ मैं यह अब जाते तो बर लिंदर टील-चार चीज़े तो स की क्या स्ट है तो जो इसके अंदर मोडिकेशन पड़ी एप को बता दूंस अब बात करूं स hen そ About Myanmar की नहीं करवाई है सिर्फ टैंक की लेमिनेशन होई है वह अठारा सुर्पी की हमें कॉस्टिंग करी है यह ग्लॉसी लेमिनेशन थी एटीन हंडे इसकी कॉस्ट थी अगर मैं नेक्स इसकी बात करूँ जो मिरर्स लगे हैं इसके अंदर LED के साथ जो फ्रंट और रेर दोनों स आपको दिख रहे हैं जलते हुए इसकी कॉस्टिंग भी चेशन रसेख और 640 और मैं बात करूं इसके अंदर जो नेक्स इसके अंदर हुई थी वह अचलिकशा सहान मॉड़िक और यह इक डोजार मॉडली मॉडल की जो आरमन वाइव ए लुक आ गया है यह कुछ छोटी मोडिफिकेशन करवाने के बाद और एक अच्छी जगा से काम हुआ तो उसके बाद साटेस्ट्रक्शन बहुत ही अच्छी मिल जाती है आपको यह कुछ था इसकी वीडियो कि इसके नतर क्या काम हुआ और कैसे हुआ तो वीडियो पसंद आज दिए वीडिय